ये माललो, ये सोच है, इंडियन पेरेंट्स की, इतनी सी सोच है, इतनी सी सोच है, और जितनी उनकी सोच है, उतनी ही आपकी सोच है, अब उस सोच के अंदर-अंदर, अगर आप कुछ भी करोगे, तो वहाँ पे competition दबा करके है, या नहीं है competition, ये तीन-चार career options है, अगर आप science से निकले तो ये तीन-चार options है, अगर आप commerce से निकले तो, और हर कोई सिर्फ वहाँ से निकल करके job के बारे में सोच रहा है, तो उन career में भी competition बहुत जादा बढ़ गया है, और job में भी बहुत जादा बढ़ गया है, competition के साथ में क्या बढ़ता है, pressure बढ़ेगा, stress confusion बढ़ेगा, या नहीं बढ़ेगा, तो करूं ना करूं, और वो confusion होना भी चाहिए, या नहीं होना चाहिए, यार आपको दिख रहा है, बिल्कुल ऐसे देखो, कि एक race है, जहाँ पर जितना मर्जी तेज भाग लो, लेकिन आपको आपसे तेज भागते होए, हजारों लो मैं करके रहूंगा, ऐसा होना चाहिए, तो हम कभी भी गोल सेट करने से पहले, या so-called dreams, गोल, उसको सेट करने से पहले, कुछ fundamental questions अपने आप से कभी पूछते ही नहीं, ये problem की सारी की सारी जड़े है, अगर ये question आप लोग इस age group में पूछना शुरू कर दो, तो कुछ कम का हो सकता है, द्यान से समझना हम कहते हैं, उसकी लाइफ अच्छी है, उसकी लाइफ बुरी है, on the basis of what, कहानी तो है, क्या आपकी लाइफ एक कहानी नहीं है, एक स्टोरी नहीं है, तो कैसी कहानियां देखने में आपको मज़ा आता है, जिसमें कुछ interesting हो, या boring कहानी देख में मज़ा आता है, सोचो एक मूवी हो, उसमें और कुछ नहीं हो, जो सब करना चाहते हैं, वो ही वो बंदा कर रहा है, उसमें कर लिया, वहाँ पर जाकर बैठ गया, कुछ बच्चे हैं, उनको भी वो ही करवाने में लगा हूँ है, ऐसी मूवी देखो के किया, तो जब आ उसने इसी के दाइरे में किया, जो भी कुछ किया, या फिर इससे बाहर निकल के कुछ ऐसा किया, जो और कोई सोच तक नहीं रहा था, यानि पूरी दुनिया की सोच से अलग कुछ किया, उसमें मज़ा आएगा आपको, आपको खुद को भी, और औरों को भी, थोड़ा सा ब्रॉड करो, प्रॉब्लम पता है कि हम सब की सोच बहुत ही छोटी है, थोड़ा सा ब्रॉड करो, इस कंट्री के परस्पेक्टिव से अगर आप सोचने की कोशिश करो, तो कंट्री में आज की रेट में क्या जरूरी है, कि यह जो दो-तीन करियर ओप्शन्स है, जिसके पी कुछ एक्स्ट्रॉडरी करो, जो उन पॉपुलर करियर में गए, वो सो लोग जो मिल करके कमा रहे हैं वो एक तरफ और आप अकेले जो कमा रहे हो एक तरफ, ऐसा कुछ होना चाहिए इंडिया में, ताकि उसको देख करके वहाँ पर हजारों लाखों लोग आएं, तो यहा बाते समझ आती है, कुछ होंगे जो यहां पर उनको प्राब्लम नजर आ रहे होगी, जिनका दिमाग बंद होगा, कुछ होंगे जिनका दिमाग थोड़ा सा खुला होगा, और मेरी बाते उनके दिमाग में अंदर जा रही होगी, तो इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है इंडिया में, जिसकी कोई हद नहीं है, तो इस सब का दिबाग बंद है, सब सिर्फ इसके अंदर कुछ अचीव करना चाहते है, तो बहार इसके कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि बहार को ही कोई कुछ करी नहीं रहा है, समझे, अगर मेरी ये बाते, मालो अच्छा ये हमारी फैमिली में ये बंदा है, ये बच्चा है, उसने अलग हटकर कि ये किया, और महीने का मानो 50 लाख रुपय कुमा रहा है, तो अपने बेटे को क्या बोलेंगे, बेटे छोड की चक्रों पढ़ रहा है, ये ही कंडे, ये होता है, सिंपल का बंदा है, मेर इसको आप दिल और दिमाग कह रहे हो, वो क्या है, एक है आपका मन, कि मेरा मन कर रहा है, मन तो कुछ भी कर सकता है, मन कैसे काम करता है, किसी को करते हुए देखते हमारा मन करने लग जाता है, गाने का थोड़ा बाद शौक है, तो एकदम गाना गाने का मन करने लग जाता ह है दो अलग-अलग चीजे हैं एक है पैशन एक है प्रोफेशन प्रोफेशन उसको बनाना चाहिए जिसमें डिमांड बहुत ज्यादा हो आपकी जो स्किल है उसकी और सप्लाइ बहुत कम हो तो वहाँ पर आपका फ्यूचर ब्राइड है अब बहुत आगे जा सकते हो मतला आपको कितना मिलना चाहिए यहां पर आप खुद तै करोगे तो प्रोफेशन हमेशा ऐसा होना चाहिए ज़रूज थोड़ी अपने पैशन को भी प्रोफेशन बनाना है जो मुझे नाचने का शौक है तो मैं नाचने से पैसा कमा हूँगा वो एक अलग टॉपिक है यह दो दो अलग अलग चीजे हैं इसको मिक्स कर देते इसलें फज जाते हैं डांस करके पैसा कमाना अधसर डिफरेंट बॉल गेम औल टुगेधर वहां पर कॉंपिटिशन बहुत जादा है डांस करने में कोई कॉंपिटिशन नहीं है नाचने का शौक है नाचो दिन में एक अगर इस तरह से आप लाइफ में चलते हो चोटे-चोटे स्टेप्स उठाते हो तो हाँ पर फेल होना इंपॉसिबल है पता नहीं क्या क्या किया जा सकता है बस दिमाग खुलने की दे रहे हैं आपको गैप्स टूडने हैं और आपको उसको अपने इंटरेस्ट से कनेक कर देना है आपको देखना है इस दुनिया में क्या क्या गैप्स हैं क्या जरूरत हैं अपनी जरूरत के लिए जीओगे अपनी जरूरत के हसाब से अगर जीओगे तो आपकी जुँदीए मसकी दूर किसि और के हाथ में होगی वो आपकी जरूरत से पूरी करेंगे और आपको कट पुतली पीतरे नचाते रहेंगे हैं अगर इस दुनिया की जरूरत के हिसाफ से जीओगे, अपनी जरूरत को भूल जाओ, दुनिया में देखो किस काम की जरूरत है, उसको आप पूरा करो और इस तरीके से पूरा करो जो और कोई नहीं कर रहा है, तो ये पूरी दुनिया आप पे डिपेंड हो जाएगी, तब आ अजीब वजीब सी चीज़े दिमाग में बिठा दी हैं, आपके दिमाग में गुसा दी हैं, तो आप वो नहीं कर पा रहे हैं, जो आप कर सकते हो, जो आप करना चाहते हो, आप सिर्फ वो ही करते हो, जो दुनिया करवाना चाहती है, यही आपकी प्रब्लम है, इसलिए आप क जो लोग स्कूल का टॉइलेट साफ करते हैं, बोलो. वो इंपॉर्टेंट नहीं है? वो अपना काम अगर ना करें ढग से, क्या हालत होईगी स्कूल की? कितना गंद मचेगा? सोचो, पूरी अगर टॉइलेट गंदी पड़ी रहे हैं, और आप हाँ पर जा रहे हो, उन्हीं गंदे जूतों के साथ में क्लास में आ रहे हो, पूरी क्लास में स्मेल है, पूरी स्कूल में स्मेल है, बुरा हाल हुआ पड़ा है, तो कौन जादा इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से समय ना जो चीज में बोल रहा हूँ, अगरे पकड में आई, तो आप अपनी कंडिशनिंग को तोड़ सकते हो, नहीं तो नहीं तोड़ पाओगे कभी भी, कौन जादा इंपॉर्टेंट है उसकूल के लिए, वो बंदा जो टॉयलेट को साफ कर रहा है, या प्रिंसिपल, दोनों इंपॉर्टेंट है, एक्जाक्ली, दोनों इंपॉर्टेंट है, दोनों अपना अपना काम अगर धंग से करेंगे, तब ही वो स्कूल धंग से चलेगा, नहीं तो स्कूल में गंद बच जाएगा, लेकि दिमाग कैसा बना दिया है आप लोगों का कि ये जो काम है न, ये छोटा है, और ये जो काम है ये बड़ा है, तो आपको बड़ा काम करना है, आपको भी प्रिंसिपल बनना है अगर बनना है तो, पहले टीचर बनना है, मतलब आपके लिए पहले एक स्ट्रक्चर खड़ा कर दिया गया है, आपके माइंड के लिए, यह जरूर है ज़रूर आया होगा कि मेरे को बढना है और फे प्रोफेसर मनने के बाद में मैं बड़ा मैनत करूंँ आ फे मिरे को प्रिंसिबल बनना है इस सब खच्रों कि रेस है अगर जेन्मिनी लाइफ में कुछ धंका करना है तो इससे पहले आपको बहार क्या होता है देखो खच्छ रो देखो आगया अगया वुरा मत मानगा देखो कैसे सोचते हैं समझ आए आपको दिमाग खुले मैं यही चाहता हूं इंडिया में जो आने वाली जेनरेशन इसका दिमाग खुले दिमाग बंद हुआ पड़ा है लोगोगा उसी तरह से सोच रह तो सब के साथ वो ही हो रहा है जो सब के साथ में हो रहा है सब दुखी है तो सब दुखी है सब excuses दे रहे हैं कि मेरे को problem है problem है तो सब excuses दे रहे हैं कोई अलग कुछ करी नहीं रहा है क्यों नहीं कर रहा है अलग सोच नहीं है अलग सोच क्या होती है इसको ध्यान से समझो, छोटी सी चीज आई मेरे अंदर, कि क्या आई, कि एक प्रॉब्लम है, अगर आपका ध्यान यहां से हट जाए, कि मेरी प्रॉब्लम क्या है, और आपका ध्यान यहां पर चरी जाए, कि इस दुनिया में क्या प्रॉब्लम्स है, क्या उन प्रॉब्लम्स मतलब क्या आपने प्रॉब्लम फेस करी आपके स्कूल में जो अभी यहीं से आइडिया है देखो अभी आए है ऐसे सोचते हैं आइडिया के लिए यह नहीं है कि हमको जा करके इंटरनेट पर ढूना पड़ेगा कि सिलिकॉन वैली में क्या हो रहा है और इस आइडिया को यहा नहीं है जेनियन प्रॉब्लम है मानलो आप एक फीमेल हो और आप कहते हो कि मैं वहाँ पर जब जाती थी तो पूरी सीट वीट सब गंधी पड़ी होती थी स्कूल में उसकी वैसे बच्चों को इंफेक्शन हो जाते थे कई तरह के फिर डॉक्टर्स के पास जाना पड़ता इसे और सब बेटा है तो अब इसको ध्यान से सब आइना आपके अंदर से कि मैंने एक problem face करी है और मुझे इस problem का solution निकालना है बींग फीमेल ये बहुत बड़ी problem है मैं जहां भी जाती हूं इंडिया में हर जगे toilet गंदे पड़े है schools में गंदे है colleges में गंदे है public place सब जगे बुरा हाल है ये genuine problem है तो क्या मैं कोई ऐसी machine बना सकती हूं हां यह भार कहीं कोई ऐसी machine हो उसको मैं ढूंड सकती हूं मालो चायना में अल्रडी है जो इंडिया में नहीं है वहां से क्या मैं इंपोर्ट कर सकती हूं इंपोर्ट सुनने में बड़ा बड़ा लगता है लेकिन आज की रेट में कुछ भी नहीं है आपको अगर चाहिए तो वहां से 10 पीस अभी मगा सकते हूं मतलब अगर 2000 रुपे की एक machine है तो 20,000 रुपे में आपका business शुरू हो गय है और क्या यह मशीन जा करके में सेल कर सकती हूं स्कूल में कॉलेजिस में और उनको ट्रेन कर सकती हूं वहां पर जो लोग काम करते हैं कितना छोटा सा इडिया है सुनने में छोटा लग रहा है यहां से आप करोड़ों अर्म रुपे कमा सकते हूं you can become a multi-millionaire जो प्रोफेस यह नहीं कि मेरे अंदर कुछ अजीबसा हा रहा है करने का और मैं कर रही हूं और मैं कह रहे हूं कि मैं बहुत इंस्पायर दू लेकिन में को सकस्सुन मिल रही है ना एक जनुए क्गे प्रोब्लम आपको समझ में आई वह प्रोब्लम जो आपने एक्स्पिरिंस करी है सब्सक्राइड में इंस्पाइड में और नॉन इंस्पाइड में क्या फर्क है कि संधी मैश्वरी का मिर को आइडिया बढ़ा लग रहे हैं टॉलेट में ये सप्लाइ करो तो मैं क्या करो चाइना से मशीन बंग वाऊंगा और से बेचूंगा आप जब जाओगे न स्कूल मे करने के लिए कोई आपको अंदर गुसने भी दिया आपको बुला करके बोलिए हाँ पर बताओ क्या करना चाहते हो तो आपसे बात करें और अब में चल्ब भग या से तेरे यह से बहुत आते हैं सुवर्च से रात तक यहापे पैसा कमाने के लिए पट इस्पाइड विश एक ऐसी प्रॉब्लम का solution निकालने की बात कर रहे हो which you strongly believe in चाह वो बिलीव नहीं करते हैं हो सकता है वो जो सामने बंदे बैठे है जो management बैठे है स्कूल का वो बिलीव नहीं करते है वो गता है क्या फर्क बड़ता है टॉलेट साफ होतो रहा है क्या ज़र होता है इस मशीन के हमको but you believe in that आप अपने experience के base पे बोलोगे वहाँ पर whatever I am saying it's on the basis of my own experience I faced it मुझे पता है मैं इसको बेटर कर सकते हैं आप ऐसा करो, free trial ले लो let me do it just see it for few days अगर आपको लगता है कि इस सही है तो आपकी school में माल लो 10 toilets है तो आप 10 के ले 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 लेना 10 machine का order मुझे बाद में देना पैसे मुझे बाद में देना अभी एक machine में यहाँ पर दे रही हूँ और free में उनको train कर रही हूँ I strongly believe that this this must be done for the benefit of your students फिर भी आपको लेनी है low machine नहीं लेनी तो भाड़ में जाओ ऐसा मन में बोलोगे उनको नहीं बोलोगे नहीं दखके दे के बाद निकालेंगे समझ गए यह क्या है killer attitude है ऐसे attitude वाले लोग life में आगे बढ़ते जाते हैं उनको रोकने कोई तरीका नहीं होता है कि मैं यह जो आपको दे रहा हूँ यह जो मैं आपको यह ओफर कर रही हूँ यह आपके लिए जरूरी है मेरे लिए नहीं है आपके जैसे हजारो schools और है हजारो colleges और है आप नहीं लोग है तो और कोई लेगा मुझे कोई नहीं रोख सकता इसमें आगे बढ़ने से मुझे तो इस प्राब्म को solve करना ही है आज नहीं तो कल आप खुछ चल करके मेरे पास में आओगे ही आओगे जब आप देखोगे और स्कूल में और बच्चों को क्या benefit हो रहा है कि जो बच्चे हैं वो बिमार पढ़ना कम हो जाएंगे उनकी छुटिया होनी कम हो जाएंगी समझ पा रहे हो उसकी वज़े से आपके जो स्कूल है उसकी ओवराल परसेंटेज इंप्रूव होगी इस वाट देवांट उनकी है अच्छी होगी इसमें आपका जा क्या रहा है कुछ भी नहीं है सपोसिंगि आपने 2,000 की वो मशीन बहार से मंगवाई है आप कहरे हो कुछ भी नहीं है पांच हजार उपे की मशीन है उस स्कूल के लिए क्या है पांच हजार उपद ही से आज की डेट में स्कूल की समझ गये भार कर देंगे खचरों को, समझे हैं, कौन लोग लाइफ में आगे बढ़ते हैं, वो जो अंदर से inspired है, जो charged है, समझ पा रहे हो, Supposingly आप एक स्कूल के principal हो, और आपके सामने कोई, ऐसी कोई person बैठी हुई है, तो आपका जो belief है, आपका जो conviction है, आपका जो confidence है, that becomes infectious, वो भी infected हो जाएगा principle, वो नहीं बिलीव करता है उसके अंदर, पट आपकी energy देख करके, वो energy उसके अंदर चली जाएगी, जैसे आपने note किया होगा, कि किसी ऐसे इंसान से मिलते हो, जो बहुत जादा excited है किसी चीज को ले करके, आप भी excited हो जाते हो, आप, मैं बैठा हूँ आपके सामने, तो उसकी भी सोच आपकी direction में चल पड़ेगी, वो principle क्या कहेगा या क्या कहेगी, आप कर लो, जो करना है, जो आपको ठीक लगता है कर लो, कोई बात नहीं, समझ गए, ऐसे सूचा जाता है,